हेलो,सलावलेकुम विएर्स वालकुम बैक टू माई चैनल मैं हूँ आईशा और आज किस वीडियो में हम बनान जाना है एक बहुत सबर्बतस रेसेपी इंस्टाइंट कुल्फा जो के बहुत इसी ली घर पे बन जाता है वह भी प्रेट के साथ इंस्टाइंट कुल्फा बनाने के लिए ना तो आपको कोई की जरुवत है और ना हिकमी ये बहुत ही कम इंडियों के साथ गर पे बहुत इसी ली बन जाता है तो चलें वीडियो स्टाइट करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब को ना भूलें इन सेंट फूफा मिक्स बनाने के लिए हमें चाहिए बनकप ब्रेट क्रॉंग्स, टूबल स्पूर मिल्क वाओडर, क्रश्प अलमेंट और इलाइची बाओडर, इन तमाम चीज़ों को एक बाओडना चीजरिके से मिक्स करके और साइट पे रखेंगे स्टाइबल पामिक्स रेड़ी है आपी जागूर को अचीज़ा उबाल लेके और इसे तीन चार उबाल आने तक 15-20 मिच तक के लिए पकाएंगे लोफ लेंपर स्टाइबल पामिक्स रेड़ी जाने के बाद अब मिक्स करके अच्छी तरीके से पकाएंगे और अच्छी तरीके से पकाएंगे बार बार चमचा चलाते रहेंगे से अच्छी तरीके से लोफ लेंपर मिक्स करेंगे इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है और लोफ लेंपर 15-20 मिन के लिए पकाना है अच्छी तरीके से ले, पकाना है. झाल को तरीके से पकाना है रार बार पकाना है प्रव प्रव साथ प्रेश को अपीज़ एक दिश्मन निकाले के लिए अब इसे अवर्नाइट करेंगे इसे ओवर्नाइट उसे अब निकालेंगे आप इसे अशुब निकाल लेंगे और इसे ओवरनाइन फ्रीज में लख लेंगे हम इसे बादाम से अच्छी लएक इसे डेकुरेइट कर लेंगे हैं इसे ओवरनाइन के लिए फ्रीज में लख लेंगे हमारा कुल्फा तयार है प्रीज में लेंगे हमारा कुल्फा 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 लेंगे हमारा क